Welcome to earlyclasses. हम लोग number system पढ़ रहे हैं और number system का ये सेकंड वीडियो है। इसमें पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लगा हुआ है, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कहता है। ये देखिए सारे क्वेश्चन पूछे हुए हैं। ये पहला क्वेश्चन देखिए 2017 में पूछा गया और 2018 में भी पूछा गया है। देखिए इसको कैसे करना चाहिए। कह रखा है जब ये फोर एक्स की power four plus ten power ten x power three minus two x का प्लस नाइन्टी को एक्स प्लस टू से विभाजित किया जाता है यानी डिवाइड किया जाता है, तो शेषफल, शेषफल मतलब रिमाइंडर क्या होगा आपसे पूछा है। तो ये रिमाइंडर फाइंड आउट करने, जब भी कोई एक ऐसी अलजेब्रिक इक्वेशन आ जाए, एक्सप्रेशन आ जाए और कहे किसी एक पर्टिकुलर नंबर से डिवाइड किया जा रहा है तो उसमें रिमाइंडर क्या होगा, शेषफल पूछे यानी रिमाइंडर पूछे, तो क्या करना होगा, जिससे डिवाइड किया जाए उसको जीरो के इक्वल इक्वेट कर देगा। क्योंकि ये समझिए ऐसे, ये x प्लस टू से डिवाइड कर रहे हैं ना, x प्लस टू से डिवाइड कर रहे हैं तो x क्या हो रहा है, चल नहीं रहा, एक सेकेंड, कलर चेंज कर लेता हूँ हाँ इसका, हम्म अब चलेगा। X प्लस टू, ठीक है, x plus two is equal to zero, जिससे डिवाइड किया जाए उसको जीरो के इक्वल इक्वेट करा देंगे, ठीक है। X plus two is equal to zero हो जाएगा, तो x is equal to क्या आ जाएगा, x is equal to minus का टू हो जाएगा। अब ये वैल्यू उस एक्सप्रेशन में रखो, क्योंकि ये इस फैक्टर है, ये फैक्टर उस पर रखोगे तो जो भी आंसर आएगा वही आपका आंसर होगा। तो four x to power four plus ten x power three minus twenty x square plus ninety. अभी इसमें x is equal to कितना रख दो, माइनस का टू, तो फोर माइनस टू की पावर फोर माइनस टू की power four plus ten minus two की पावर थ्री प्लस यानी minus twenty into minus two की पावर कितना आ जाएगा, टू प्लस नाइन्टी। क्लियर हुआ। अब माइनस टू की पावर फोर कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा, तो सोलह को चार से मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा, चौंसठ प्लस माइनस टू की पावर थ्री इक्वल टू कितना होगा, माइनस एट, और माइनस एट को दस से गुणा करोगे कितना आ जाएगा, अस्सी। और वो भी कैसा आएगा, माइनस का आएगा, तो यहाँ पर क्या कर दो, प्लस माइनस माइनस आ जाएगा। माइनस टू की पावर माइनस का एट, माइनस को एट को दस से मल्टीप्लाई करोगे माइनस का एट्टी आएगा। फिर माइनस टू की पावर टू यानी प्लस का टू प्लस का फोर और ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर टू जा एट्टी, ठीक है, ये भी कितना आ जाएगा अस्सी प्लस का नब्बे। अब ऐड कर लेते हैं, ये सिक्सटी फोर और प्लस ये नाइन्टी ऐड करेंगे वन फिफ्टी फोर, कैसा हो जाएगा पॉजिटिव का, और ये माइनस एट्टी माइनस एट्टी कितना हो जाएगा वन सिक्सटी, तो आंसर कितना आ जाएगा माइनस का सिक्स।
क्लियर हुआ? तो ऑप्शन नंबर कौन सा? बी आपका। ठीक है, जब भी कोई शेषफल यानी रिमाइंडर पूछता है तो जिस नंबर से डिवाइड करने की बात करें उसको जीरो के इक्वल इक्वेट करा देंगे, वहाँ से एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे और आपके एक्सप्रेशन में रख देंगे, जो भी आएगा वही आपका आंसर होगा यानी शेषफल होगा। आपको डिवाइड नहीं करना है, ये रिमाइंडर थ्योरम कहलाती है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, आगे की ओर बढ़ते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, यदि किन्हीं तीन क्रमागत समपूर्णांक, ये क्रमागत समपूर्णांक क्या होता है, इंग्लिश में लिखा है some consecutive even integers, consecutive even integers, ठीक है, इवन इंटीजर कॉन्जिक्यूटिव मतलब एक के बाद एक इवन नंबर, जैसे पहला दो लोगे तो दूसरा क्या आएगा, चार आ जाएगा, या पहला आपने आठ लिया तो दूसरा इवन का नंबर कौन सा होगा, दस होगा, ये आठ दस बारह ऐसे लगातार, समझ गए। तो कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर का योग जो है सम है फिफ्टी फोर, तो सबसे छोटी। तो जब कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर कंसीडर करना हो तो पहला इवन नंबर अगर हम एक्स कंसीडर कर लें तो आप जानते हैं दूसरा क्या होगा, एक्स प्लस टू, क्योंकि हर दूसरा हर नंबर में दो ऐड करने पर अगला इवन नंबर मिल जाएगा। तीसरा कहें तो कितना हो जाए, एक्स प्लस फोर हो जाएगा, समझ रहे ना भाई। पहला अगर कॉन्जिक्यूटिव आपने छः माना तो दूसरा क्या होगा, आठ, दो ऐड करने के बाद मिल गया। फिर दूसरा दस होगा तो दस कैसे मिलेगा, छः में जब चार ऐड कर देंगे, फिर अगला छः ऐड कर देंगे, तो इस तरीके से दो दो के डिफरेंस पर मिलता चला जाता है। तो ये तीन कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स हो गए, समझ गए। इसी तरीके से ऑड को भी कंसीडर करना है, यही नंबर ऑड में हो सकते हैं क्योंकि वो कंसीडर करने पर डिपेंड करता है। चलो इस फिलहाल इसको देखते हैं। तो x plus x plus two plus x plus four is equal to कितना हो जाएगा, आपको दिया है fifty four is equal to fifty four. तो देखेंगे एक्स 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 कितना हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस चार दो छः इज इक्वल टू कितना हो जाएगा दोस्त, फिफ्टी फोर। आप जानते हैं तो three x is equal to कितना हो जाएगा, ये छः उधर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा यानी फोर्टी एट। तो एक्स इज इक्वल टू आप बताएंगे कितना आ जाएगा, सोलह। तीन से डिवाइड कर देंगे फोर्टी एट को तो कितना आ जाएगा, सोलह। ऑप्शन नंबर कौन सा है, डी आ गया। ठीक है, क्लियर हो चुका होगा। तो इस तरीके से सम क्रमागत हों या विषम क्रमागत हों उनको आप सॉल्व कर सकते हैं। बस यही याद रखना है कि कैसे मानना चाहिए। ठीक है, सम क्रमागत नंबर्स को ऐसे ही ऐड करना है, विषम क्रमागत होंगे तब भी यही मानेंगे, क्योंकि विषम भी पहला अगर आपने मान लो पाँच मान लिया तो दूसरा क्या आएगा, सात आ जाएगा, तीसरा क्या आएगा, नौ, यानी हर दो नंबर पर ऐड करने के बाद मिल जाता है। तो वो मानने पर डिपेंड करता है, समझ चुके होंगे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये एक क्वेश्चन बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, देखिए ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है एसएससी में, ठीक है, 2017 में 18 में। एक संख्या बावन से विभाजित होती है, कह रहा कोई संख्या है, a number is divided by 52, we get 27 as a remainder. 27 क्या मिला है रिमाइंडर, यानी शेषफल के रूप में 27 मिलता है। अगर जो उसी संख्या को 13 से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या होगा। तो इसको मैं डायरेक्ट बता देता हूँ, ठीक है, डायरेक्ट बता देता हूँ, इसको समझिएगा आप कैसे कर पाएंगे। एक संख्या है जो 52 से डिवाइड की गई है और बता रहा शेषफल कितना मिल रहा है, इसमें जो रिमाइंडर है वो मिल रहा है 27। कह रहा जो संख्या 52 से डिवाइड की गई थी अगर वही संख्या 13 से डिवाइड की जाए तो रिमाइंडर क्या होगा। तो डायरेक्ट का मेथड ये होता है, आप ये समझें जिस नंबर से बाद में डिवाइड करने कह रहा है वो देखना क्या पहले वाले नंबर का फैक्टर है या नहीं है। मतलब पहले जिस नंबर से विभाजित किया गया था उसका वो फैक्टर है कि नहीं, यानी वो नंबर उसको डिवाइड कर रही कि नहीं। तो देखेंगे 13 से 52 डिवाइड हो रहा है। अगर जो ऐसा हो तो आप डायरेक्ट उसके रिमाइंडर को डिवाइड कर दीजिए, आपका आंसर मिल जाएगा। यानी 27 को 13 से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, एक रिमाइंडर बचेगा, तेरह दूनी छब्बीस, एक रिमाइंडर यानी शेषफल बच गया। भाई 13 से 27 को डिवाइड करेंगे तो तेरह दूनी छब्बीस, तो रिमाइंडर कितना आया 1, आंसर आपका सी आ गया। समझ गए? इस टाइप के क्वेश्चन को ऐसे ही करना है। कह रहा था एक संख्या बावन से विभाजित की जा रही, तो पहले बावन से विभाजित कर रहे तो बाद में जिससे डिवाइड कर रहा है ये देखोगे वो बावन से बावन को विभाजित कर रहा है कि नहीं, यानी वो उसका फैक्टर है कि नहीं। अगर फैक्टर है तो सीधे आप क्या करेंगे, रिमाइंडर को डिवाइड कर दीजिए। अगर जो ऐसा नहीं हो, मान लो यहाँ तेरह बजाय चौदह होता तो बावन से बावन को विभाजित नहीं कर पाता, तो इस केस में आपको नंबर फाइंड आउट करना पड़ता, वो नंबर क्या था, समझ गए। इस पर भी मैं आगे डिस्कस करता हूँ, इस टाइप का भी क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। ये सारे क्वेश्चन पूछे हुए हैं, ठीक है। देखिए ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है, क्या कह रहा है, प्रत्येक अंक को केवल एक बार प्रयोग करते हुए तीन कमा जीरो तथा सात से बनने वाले सभी संभव तीन अंकों की संख्याओं का योग बताओ। यानी तीन, जीरो और सात को प्रयोग करते हुए तीन अंकों की संख्या बनानी है और जितनी भी संख्या बने उनका फिर योग करो। चलो देखते हैं कितनी संख्या बनेगी। तीन एक नंबर है, एक नंबर जीरो है और एक नंबर सात है। तो पहला नंबर तो यही हो जाएगा, तीन सौ सात लिख लें, एक संख्या ये बन गई। दूसरी संख्या क्या हो सकती है, अगर सात को पहले लिख दें, सात पहले हो जाए, जीरो बाद में हो जाए, तीन बाद में हो जाए, सात सौ तीन हो सकती है। ये और एक क्या हो सकती है, तीन और सात को पहले लिख दें, जीरो बाद में तीन सौ सत्तर हो सकती है, और सात तीन और जीरो सात सौ तीस हो सकती है। और जीरो को अगर पहले लिख दिया तो दो अंक की संख्या बचेगी, यानी नहीं लिख सकते। तो इतनी ही संख्याएं पॉसिबल हैं, इनका सबका योग का है। चलो देखते हैं, सात तीन दस, हासिल लगा एक, जीरो सात तीन दस एक ग्यारह, हासिल लगा एक, तीन सात दस, दस तीन तेरह, तेरह सात इक्कीस, तेरह सात बीस, बीस एक इक्कीस, इक्कीस सौ दस। ऑप्शन नंबर कौन सा है? ऑप्शन नंबर डी आ गया। क्लियर हो चुका होगा। बताया तीन जीरो और सात का प्रयोग करते हुए हैं, इन नंबरों का प्रयोग करते हुए कितनी संख्या बनी, तो चार बनी। अब इन सभी संख्याओं का योग पूछा है तो हमने निकाल दिया, सिंपल सा था। लेकिन ये देखिए पूछा गया दो बार क्वेश्चन यही पूछा गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ये एक और क्वेश्चन आपका आपके स्क्रीन पर लगा हुआ है। ये भी क्वेश्चन देखो दो हज़ार अठारह और उन्नीस में पूछा गया है। ठीक है, क्या कह रहा है, ये भी उसी टाइप का है। दो नौ छः और पाँच का उपयोग करके बनी चार अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं का अंतर क्या है। तो सबसे पहले इनका प्रयोग करते हुए सबसे बड़ी संख्या निकालनी है। तो पहले नंबर्स कौन से हैं ये लिख लेते हैं, दो है, नौ है, छः है, पाँच है। इनमें सबसे बड़ी संख्या निकालनी है। ठीक है, तो जब सबसे बड़ी संख्या निकालोगे तो सबसे पहले कौन सी, नौ सबसे बड़ी संख्या लिख लो पहले यहाँ नौ, फिर उसके बाद में उससे छोटी छः, फिर उससे छोटी पाँच और यूनिट डिजिट पर सबसे छोटी संख्या लिख दो। तो ये सबसे बड़ी नंबर की संख्या हो गई। ये कौन सी होगी, लार्जेस्ट नंबर हो गया। अब स्मॉलेस्ट नंबर लिखना है तो क्या करोगे, या जो इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार यानी हज़ार वाली थाउजेंड वाले प्लेस पर सबसे छोटी नंबर लिख दो। सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा, दो। फिर सैकड़ा वाले हंड्रेड वाले प्लेस पर उससे बड़ा फाइव, फिर उससे बड़ा सिक्स और फिर यूनिट प्लेस पर सबसे बड़ा। तो दो पाँच छः नौ, ये क्या हो गया, ये सबसे बड़ी और ये सबसे छोटी। अब इनका कहा अंतर बताओ, तो बारह से नौ गया कितना आ जाएगा तीन, यहाँ बच जाएगा कितना, यहाँ बच जाएगा आप देखेंगे चौदह, चौदह से छः गया कितना आ जाएगा आठ आ जाएगा। ठीक, अब यहाँ कितना आ जाएगा पाँच, पाँच से पाँच गया जीरो, यहाँ बच जाएगा नौ से दो गया सात, सात जीरो आठ तीन, सात हज़ार तिरासी, ये आपका नंबर मिल चुका है। तो ऑप्शन आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर कौन सा आया, ऑप्शन नंबर डी आ गया। क्लियर हो चुका होगा। इस तरीके से जब कभी भी छोटी या बड़ी संख्या बनाने की बात आए तो आप बना सकते हैं। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ये सारे क्वेश्चन पूछे हुए हैं अभी तक। हाँ, अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि इसी टाइप के हर टाइप के क्वेश्चन जो पूछे गए हुए अभी तक पेपरों में मैं डालता रहता हूँ अक्सर। एक संख्या को अड़तीस से विभाजित करने पर शेषफल यानी सॉरी भागफल चौ ट्वेंटी फोर है और शेषफल बता रहा तेरह है, तो संख्या बताओ।
ठीक है, तो ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं। एक संख्या है बता अड़तीस से विभाजित करते हैं, तो अड़तीस से मान लो भाई डिवाइड किया होगा आपने, ठीक, कोई भी संख्या होगी, मान लेते हैं यहाँ पर लिख लेता हूँ एक्स रही होगी, तो भागफल बता रहा है चौबीस आ रहा है और शेषफल कितना आ रहा है, तेरह आ रहा है। तो संख्या तो आप जानते हो इसका इसका मल्टीप्लाई इसमें ऐड कर देते हैं। तो ये तो बड़ा आसान था क्वेश्चन, कोई बात नहीं। थर्टी एट और ट्वेंटी फोर, इसको क्या कर दिया मल्टीप्लाई, तो चार अट्ठे बत्तीस का दो हासिल लगा तीन, फिर चार तीन बारह और तीन सोलह, सोलह और बारह अट्ठाईस, अट्ठाईस तीन इकतीस, हासिल लगा तीन, तीन दूनी छः तीन नौ, नौ सौ बारह और तेरह क्या करना है ऐड कर देना है, तो नौ सौ पच्चीस आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा आएगा, पहला आ गया। ठीक, चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, ये क्वेश्चन देखिए आपका शेषफल ज्ञात करने कह रहा है। ठीक है, ये एक और क्वेश्चन है, आपसे कहा शेषफल यानी रिमाइंडर, जैसे पहले निकाला था, लेकिन ये दूसरी तरीके का है रिमाइंडर। ठीक है, ये नंबर है आपका 550, मैं इधर लिख लेता हूँ, एक है 550 मल्टीप्लाइड बाई छः सौ इक्यावन मल्टीप्लाइड बाई छः सौ इक्यावन इंटू छः सौ बासठ, और डिवाइड करने कह रहा किससे, सात से डिवाइड करते हैं, तो क्या शेषफल बताओ, रिमाइंडर बताओ। चलो देखते हैं, तो क्या करना है, डिवाइड कर देना, सात से काट दिया जाए, सात एक नौ सात, सात से इसको काट देते हैं, देखते हैं इसको अलग अलग डिवाइड कर दो, मल्टी डिवाइड कर दो, बाद में मल्टीप्लाई कर दो, डायरेक्ट आंसर ऐसे निकालना है। तो सात सती उनचास, ठीक है, सात सती उनचास, ठीक, कितना बचा इसमें उनचास और छः, और फिर कितना हो जाएगा यहाँ पर साठ, कितना बचेगा डिवाइड करेंगे तो साठ को सात से जब डिवाइड करेंगे सात अट्ठे छप्पन, कितना बच गया चार, वो रिमाइंडर लिख लो यहाँ पर। इसी तरह इसका रिमाइंडर लिख लेते हैं, इसका रिमाइंडर करेंगे तो डिवाइड करते हैं, तो जब डिवाइड करेंगे सात नौ या तिरसठ, दो बचा सात त्रिक इक्कीस, कितना आ गया जीरो। और इधर कुछ भी आए, अगर जो आप मल्टीप्लाई इधर कुछ भी आ जाए और मल्टीप्लाइड में जीरो आ गया, अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा जीरो, ऑप्शन नंबर कौन सा आएगा सी, डायरेक्ट लगा दीजिए। ऐसे नंबर को आपको ऐसे ही करना है, जब कभी भी मल्टीप्लाइड में हो किसी नंबर से डिवाइड कर रहा हो तो डिवाइड करते जाइए, उसके रिमाइंडर लिखते जाइए और उसको बाद में मल्टीप्लाई कर लेंगे और फिर से डिवाइड करेंगे। लेकिन यहाँ पर मल्टीप्लाई करने के बाद ही जीरो आ गया तो आगे सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं। कोई डाउट हो तो कमेंट में लिखिएगा, मैं इसको और एक्सप्लेन करूँगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्या कहता है देखते हैं। बड़ा प्यारा सा बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, पूछा भी गया है, लेकिन इसको समझना पड़ेगा, ये थोड़ा सा टिपिकल टाइप का है।
अ नंबर डिवाइडेड सक्सेसिवली मतलब उत्तरोत्तर, सक्सेसिवली जब डिवाइड करते हैं एक के बाद एक, तो बता रहा है किससे डिवाइड करते हैं, चार और पाँच से, leaves the remainder one and four respectively, यानी एक और चार शेषफल बचता है। इसी संख्या को अगर आप बता रहा पाँच और चार से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या होगा। तो अब इसको समझना है कैसे करा है, समझिएगा पहले क्वेश्चन क्या करा करा था। पहले जब मैं चार और पाँच से भाग देता था, ऐसे चार और पाँच से कुछ भाग दिया है, ठीक है, पहले चार से भाग दिया, फिर करा पाँच से भाग दिया उसी नंबर को। जब पाँच चार और पाँच से भाग दे रहा तो उसके शेषफल बता रहा। पहली बार में जब भाग दिया था तो शेषफल एक बचता था, जब पाँच से भाग दिया तो शेषफल कितना आया चार। और भाग कैसा दिया, सक्सेसिवली, यानी उत्तरोत्तर। तो ये उत्तरोत्तर क्या होता है इसको समझना है। तो उत्तरोत्तर ऐसे समझिएगा, पहले हमारी बात समझिएगा। मान लेते हैं मिनिमम एक बार वन टाइम्स तो ज़रूर गया होगा, तो मिनिमम वन टाइम्स आप डिवाइड कर देंगे, वन टाइम डिवाइड कर दिया, और वन टाइम डिवाइड किया गया होगा तो यह नंबर क्या होगा, पाँच का नंबर पाँच चार नौ, तो क्या कहेंगे नौ होगा, समझ गए। और यहाँ पर जो नंबर आया है, ये जो भाजक है, ठीक है, ये वाला जो नंबर आया है, ये वाला इसका भागफल रहा होगा, यानी नौ यहाँ पर आ जाएगा। इस तरीके को कहते हैं सक्सेसिवली, यानी उत्तरोत्तर, समझे। फिर से देख लो, मिनिमम वन टाइम्स लेकर के गया तो यहाँ जो भाजक था, ठीक है, वो कितना आया, नाइन आया, डिविडेंड नाइन आया, वो नाइन डिविडेंड जो है यहाँ पर डिवीजर की यहाँ पर आ गया आपका, ठीक है। अब जो है तो यहाँ पर नंबर क्या आएगा, जो तो भागफल नाइन आ गया। अब इसकी जो इसको जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर नंबर क्या आएगा, चार नौ छत्तीस, और एक जोड़ देंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, सैंतीस, यानी वो नंबर क्या था, सैंतीस। अब क्या कह रहा है, अगर जो इसी तरीके से पाँच और चार से भाग दिया जाए तो शेषफल क्रमशः क्या होगा। तो अब सैंतीस को फिर से सॉल्व करना है। अब की पहले बताओ पाँच से भाग दिया जाए, तो जब पाँच से पहले भाग देंगे तो आप बताएंगे कितना आ जाएगा, देखेंगे तो कितनी टाइम्स जा रहा है, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच सत्ते पैंतीस, कितना आया आप देखेंगे सात से पाँच गया दो, अब यहाँ कितना बच गया सात। अब इस सात को किससे भाग देंगे, चार से भाग देंगे, देंगे कि नहीं, तो चार से भाग देंगे तो कितनी बार वन टाइम जाएगा, चार एक नौ चार, तो रिमाइंडर कितना बच गया तीन। तो अब शेष पर कितना बच रहा आप बताएंगे दो और तीन, ऑप्शन नंबर कौन सा है सी। क्लियर हो चुका। ये मेथड क्या है, सक्सेसिवली, उत्तरोत्तर, ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं सारे, ठीक है। तो आप इस तरीके से कहेंगे। चलिए दोस्त, अगर वीडियो समझ में आई हो, क्वेश्चन आपको अच्छे लगे हों तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you very much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।